Hello everyone, welcome to all of you on the YouTube channel of Prince Civil Services. Guys, my name is Anuj Kumar Sharma और बच्चों आज के सेशन में हम लोग मुगल साम्राज्य के पतन का भाग दो की चर्चा करेंगे, यानी कि डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर का Part 2। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने बच्चों देखा था कि मुगल साम्राज्य के पतन के उद्भव के जो जो कारण थे उन सभी कारणों में या आधारों में कमी आने के कारण मुगल साम्राज्य का पतन आरंभ हो गया था। यानी कि औरंगजेब की मृत्यु 1707 में हो जाती है और कहते हैं कि औरंगजेब की मृत्यु के साथ ही मुगल साम्राज्य का पतन भी आरंभ हो जाता है और इसके विद्वानों के द्वारा विभिन्न कारण माने जाते हैं, जैसे कि कुछ विद्वानों के अनुसार राजनीतिक कारण, कुछ के अनुसार सैन्य कारण, कुछ के अनुसार जागीरदारी संकट, कुछ के अनुसार आर्थिक कारण और कुछ सामाजिक कारण। मीन्स मुगल शासकों की सामाजिक नीति, औरंगजेब की दक्षिण नीति को भी मुगल साम्राज्य के पतन का एक कारण माना जाता है। आ, मुगल शासकों की धार्मिक नीति मीन्स उनका जो धार्मिक कारण भी माना जाता है मुगल साम्राज्य के पतन के लिए। वहीं विदेशी आक्रमण, यानी कि उत्तर मुगल शासकों के दौरान जो विदेशी आक्रमण हुए थे उन आक्रमणों को भी मुगल साम्राज्य के पतन के लिए कारण स्वीकार किया जाता है। वहीं नई शक्तियों का उद्भव 18वीं सदी में मुगल साम्राज्य के पतन आरंभ होने के साथ ही नई शक्तियों का उद्भव आरंभ हुआ। और एक कॉन्सेप्ट भी आपको बताया था कि जब कभी भी किसी बड़े साम्राज्य का विघटन या पतन आरंभ होता है तो उसके खंडर पर नए छोटे-छोटी शक्तियों का या राज्यों का उद्भव भी आरंभ हो जाता है। तो ये पैरेलली काम करता है, उधर पतन आरंभ हो जाएगा, उधर नई शक्तियों का भी उद्भव आरंभ हो जाएगा। वहीं कुछ विद्वान के बारे में भी कहा था कि कुछ विद्वान कहते हैं जैसे कि सतीश चंद्रा कि जो जागीरदारी संकट था ये मुगल साम्राज्य के पतन का मुख्य कारण है। इरफान हबीब कहते हैं जो कृषि संकट है ये प्रमुख कारण माना जाता है मुगल साम्राज्य के पतन का। तो हम लोगों ने पार्ट वन में राजनीतिक कारण की चर्चा की थी, आज हम लोग सैन्य कारण जागीरदारी संकट की चर्चा करेंगे। तो चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। तो अगला जो प्रमुख कारण है बच्चों, उस कारण का नाम है सैन्य कारण। और वो सैन्य कारण कौन-कौन से हैं जिन्होंने कि मुगल साम्राज्य के पतन को आधार प्रदान किया। तो सबसे पहले बात करेंगे सेना की क्षमता में कमी आना।
इसके दो अर्थ हैं। क्षमता में कमी आने का अर्थ है कि जो उत्तर मुगल शासक हैं, उस काल तक आते आते मुगल शासकों की जो आर्थिक स्थिति है वो कमज़ोर होने लगती है। तो जब कमज़ोर होने लगी तो वेतन देने के लिए पैसा ही नहीं होगा। एक उत्तर मुगल शासक के बारे में कहा जाता है कि उसने सेना को वेतन देने के लिए अपने राज परिवार के जो बर्तन थे सोने चांदी के, वो उसको बेचने पड़े वेतन देने के लिए। यानी कि सेना की क्षमता में कमी आने के दो अर्थ कि सैन्य क्षमता कम होगी, यानी कि सेना की संख्या कम हो गई। तो जब क्षमता में जब कमी आएगी तो आप सोच सकते हैं कि जिस सैन्य संगठन या सैन्य व्यवस्था के आधार पर मुगल शासकों ने साम्राज्य की स्थापना की, जब उस क्षमता में कमी आएगी तो पतन आरंभ हो जाएगा। पहला। दूसरा जो कारण आता है इसमें सैन्य कारण में, वो कहते हैं सैन्य अभ्यास में कमी। देखिए, बादशाह अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगज़ेब, ये क्या करते थे कि शिकार के बहाने, विद्रोह को दबाने के बहाने, किसी ना किसी बहाने से सैनिकों का सैनिकों का आवागमन करते रहते थे, जिससे कि सैन्य अभ्यास में कोई कमी ना आए। लेकिन इसके काल सैन्य अभ्यास में कमी आने के कारण सैनिकों की जो क्षमता थी उस पर भी असर पड़ा। इसीलिए जब मुगलों के दौरान, उत्तर मुगल शासक के दौरान विदेशी आक्रमण हुए तो उन आक्रमणों को मुगल शासक की सेना नहीं झेल पाई। क्यों? क्योंकि अभ्यास की कमी। वहीं कहते हैं कि बाजीराव प्रथम ने मुट्ठी भर घुड़सवारों के साथ दिल्ली पर आक्रमण किया और मुगल सेना के द्वारा कोई विरोध नहीं किया। ये अभ्यास की कमी को दर्शाता है। तो सैन्य अभ्यास की इस कमी को भी एक कारण माना जा सकता है मुगल साम्राज्य के पतन का। चलिए, अगला है सबसे इंपोर्टेंट, मनसबदारों की मनसबदारों की सेना पर निर्भरता। मनसबदारों की सेना पर निर्भरता। पहले मनसबदारों की सेना पर निर्भरता से पहले मनसबदारी को समझ लेते हैं। देखिए बच्चों, हुआ क्या था कि अकबर के द्वारा मनसबदारी व्यवस्था को लागू किया गया था और इस मनसबदारी व्यवस्था में दो शब्द आते हैं, एक आता है जात, एक आता है सवार। जात से मनसबदारी व्यवस्था कह सकते हैं कि अकबर की प्रशासनिक व्यवस्था थी जिसके आधार पर मुगल साम्राज्य का प्रशासन चलाया जाता। जात के आधार पर उस मनसबदार का वेतन का निर्धारण होता था, प्लस उस मनसबदार का पद के बारे में कि वो दरबार में वो कहाँ पर खड़ा रहेगा, कहाँ पर उसकी स्थिति होगी।
क्लियर? वहीं सवार से पता चलता था उसको कितनी संख्या में सेना को रखना है अपने पास। ठीक है, तो यह था मनसबदारी व्यवस्था। तो जब इस मनसबदारी व्यवस्था में क्या हुआ बच्चे, मनसबदारी व्यवस्था के आधार पर और सेना के आधार पर एक लंबे समय तक शासन किया गया मुगलों के द्वारा और साम्राज्य की स्थापना भी की गई। लेकिन समस्या आगे जाके हुई। आगे जाके क्या हुई कि धीरे धीरे ये जो मनसबदारी व्यवस्था में एक संकट आने लगा। संकट क्या आने लगा बच्चों कि मनसबदारी व्यवस्था में जो मनसबदार होते थे उनकी आर्थिक स्थिति दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। तो देखिए, जब आर्थिक स्थिति खराब होगी तो वो जो सैनिक को रखेंगे अपने पास उनकी संख्या भी वो क्या करते जाएँगे, कम करते जाएँगे। तो वही हुआ सेना पर निर्भरता। यानी कि सपोज करो अगर किसी मुगल शासक या उत्तर मुगल शासक ने एक्सपेक्ट किया होगा कि इस मनसबदार से मुझे 100 घुड़सवार या 100 सैनिक चाहिए युद्ध के लिए, लेकिन आर्थिक स्थिति कमजोर होने के कारण वो सेना 100 में से कितनी रख पा रहा है, ओनली 70, 70। वहीं जब शासक ने डिमांड किया कि मुझे सेना भेजो, तो चूँकि उसको अपने क्षेत्र की सुरक्षा भी करनी थी तो पूरे सैनिक ना भेज करके वो भेजता था 40। अब सोचिए, जो शासक एक्सपेक्ट कर रहा था कि वो मनसबदार 100 सैनिक भेजेगा, वो मनसबदार भेजता है सिर्फ 40, तो क्या होगा, सैन्य क्षमता में कमी आएगी। और ये जो मनसबदारों की सेना पर निर्भरता थी, इस निर्भरता ने मुगल शासकों की पराजय को बढ़ा दिया। इसलिए देखिएगा, बाजीराव प्रथम, नादिर शाह, अहमद शाह अब्दाली, जब भी इन्होंने आक्रमण किए मुगल सेना झेल नहीं पाई। या क्यों नहीं झेल पाई? क्योंकि निर्भरता के कारण उनकी संख्या में कमी हो गई, संख्या में कमी हो गई। तो ये एक प्रमुख कारण माना जाता है सैन्य कारण में मनसबदारों की सेना पर निर्भर करना। ठीक है, चलिए, ये था सैन्य कारण। अब जो अगला जो कारण है बच्चों, वो है बहुत ही महत्वपूर्ण कारण माना जाता है। उस कारण का नाम है जागीरदारी संकट।
अब देखिए, जागीरदारी संकट क्या है? देखिए, मुगल प्रशासन को चलाने के लिए मनसबदारों को जागीर दी जाती थी और इसी जागीर से मनसबदार को वेतन प्राप्त होता था और वेतन प्राप्त करने के बाद वो सेना को भी अपने पास रखता था। लेकिन आगे चल कर के देख, देखा जाता है कि औरंगज़ेब के काल से ही जागीरदारी संकट आरंभ हो जाता है और उत्तर मुगल शासकों के दौरान जागीरदारी संकट इतना ज़्यादा बढ़ गया कि इसने मुगल साम्राज्य के पतन के लिए आधार प्रदान कर दिया। अब इस जागीरदारी संकट के बढ़ने के क्या-क्या कारण है, हम उसकी चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि सबसे पहला कारण जो माना जाता है वो माना जाता है खालिसा भूमि, यानी कि जागीर भूमि का, जागीर भूमि का खालिसा भूमि में परिवर्तन होना। देखिएगा, कई प्रकार की भूमि होती थी, जिसमें दो प्रमुख थी, जागीर भूमि और खालिसा भूमि। तो जागीर भूमि उस भूमि को कहते थे जिस भूमि से, जिस भूमि से मनसबदारों को जागीर दी जाती थी। और खालिसा भूमि का क्या अर्थ था? खालिसा भूमि राज्य की भूमि होती थी। अर्थ कि इस भूमि का जो भू राजस्व है या जो राजस्व है वो सीधा राज्य को जाता था, इसमें किसी और को कोई कुछ हंड्रेड परसेंट राज्य को मिलता था। तो देखिए, औरंगज़ेब ने और कुछ बाद के जो मुगल शासक है, उत्तर मुगल शासक है, उन्होंने क्या किया, जागीर भूमि को खालिसा भूमि में परिवर्तित कर दिया। तो इससे क्या हुआ, इससे जागीर भूमि में कमी आएगी, लेकिन वहीं उल्टा हो रहा है। उल्टा क्या हो रहा है, जागीर मनसबदारों की संख्या तो बढ़ती जा रही है। अकबर के काल में सपोज़ करो तीस थे, तो औरंगज़ेब के काल तक उनकी संख्या हो गई थी हंड्रेड, संख्या बढ़ती जा रही है, लेकिन जागीर जो भूमि है उसमें क्या हो रहा है, कमी होती जा रही है। तो इससे क्या होगा, इससे एक विरोधाभास की स्थिति पैदा होगी। क्या होगा, इससे विरोधाभास की स्थिति पैदा होगी। विरोधाभास कैसे होगा? विरोधाभास ऐसे होगा कि आप मनसबदारों की संख्या तो बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन ये जो जागीर भूमि है वो भी कम होती जा रही है। तो सपोज़ करो पहले 100 बीघा ज़मीन होती थी जागीर के लिए और 30 मनसबदार थे। अब 100 बीघा ज़मीन नहीं है, ज़मीन रह गई 70 बीघा, लेकिन मनसबदार कितने हो गए 100। पहले 100 के लिए 30 मनसबदार, अब 70 के लिए 100 मनसबदार। तो ये क्या विरोधाभास की स्थिति होगी, और यही विरोधाभास की स्थिति है जागीरदारी संकट कहलाती है। तो जो खालिसा भूमि में जो परिवर्तन किया गया था, इस परिवर्तन ने जागीरदारी संकट को पैदा किया और इस जागीरदारी संकट ने मुगल साम्राज्य के पतन को आधार प्रदान किया है। अब आगे चलते हैं कि जागीरदारी संकट को खालिसा भूमि में परिवर्तन के साथ साथ और भी दूसरा कारण क्या है। और जो दूसरा कारण माना जाता है बच्चों, वो माना जाता है हासिल दामी और जमादामी में अंतर। अब ये हासिल दामी जमादामी क्या है? देखिए, जब जागीर भूमि को दिया जाता था मनसबदारों को, तो उनसे कहा जाता था कि आपको इस क्षेत्र से इतना भू राजस्व की प्राप्ति होगी। यानी कि उन्होंने कहा कि आपको इस क्षेत्र से कितना पैसा मिलेगा, सौ रुपया मिलेगा। इसको बोलते थे जमादामी। ये अनुमान होता था कि आपको सौ रुपये मिल जाएँगे और इस सौ रुपये में आपका वेतन इतना है और इतने के बाद आप बाकी का पैसा राज्य को जमा कर दोगे और जो वेतन आपको मिलेगा उस वेतन से आपको सेना को रखना अपने पास। लेकिन होता उल्टा था। जो सौ रुपए का निर्धारण या अनुमान किया गया था जमादामी में, हासिल दाम यानी कि जो हासिल किया जा रहा है वो मिलता था सत्तर। अब देखिए, ये तो ऐसा समझिएगा कि आपको काम के लिए बुलाया गया, नौकरी पे आपको कहा गया कि आपको सौ रुपये मिलेंगे, लेकिन आपसे वादा किया सौ रुपए का, लेकिन दिया जा रहा कितना, सत्तर रुपए। तो आपका क्या हुआ, आपका हिसाब किताब गड़बड़ हो जाएगा, आपका दिमाग भी खराब होने लगेगा। तो सेम यहाँ पर हुआ, तो संकट पैदा हो गया। मनसबदार को कहा कि तुम्हें इस क्षेत्र से जो जागीर दी गई है सौ रुपए मिलेंगे, लेकिन जब वो हासिल करता था तो मिलते थे सत्तर रुपए। तो समस्या पैदा हुई। इस समस्या ने क्या हुआ, जागीरदारी संकट को बढ़ावा दिया। यानी कि जमादामी और हासिल दामी में जो अंतर था, इस अंतर ने जागीरदारी संकट को पैदा किया और जागीरदारी संकट ने मुगल साम्राज्य के पतन को आधार प्रदान किया। क्लियर? तो ये था आपका जागीरदारी संकट। अब जो अगला जो प्रमुख कारण माना जाता है बच्चों, वो ले लेते हैं आर्थिक कारण। और इस आर्थिक कारण में कौन-कौन से अंदर कारण आते हैं जिन्होंने कि मुगल साम्राज्य के पतन के लिए आधार प्रदान किया। तो देखिएगा, मुगल शासक या उत्तर मुगल शासकों के द्वारा मुगल शासक या मुगल शासकों के द्वारा व्यय। अब व्यय किसमें किया गया था? व्यय किया गया था स्थापत्य में, व्यय किया गया था कला में, संगीत में, चित्रकला में, वेतन में। तो यानी कि मुगल शासकों के द्वारा जो विस्थापत्य बनाने के लिए किले, महल आदि को बनाने के लिए जो व्यय किए गए थे, उससे क्या हुआ? उससे एक प्रकार की राजकोष में रिक्तता पैदा होने लगी, आर्थिक दिवालिया पैदा पैदा हो गया। इसका एक बहुत बड़ा उदाहरण देता हूं आपको। जब शाहजहां का काल आया जहांगीर के बाद में, कहते हैं कि उस समय महल को बनाने के लिए सबसे कीमती पत्थर माना जाता था लाल पत्थर। जैसे लाल किले जो बने हैं वो लाल पत्थर से बने, वो बहुत महंगा होता था। और शाहजहां को ताजमहल का निर्माण करना है तो शाहजहां ने सफेद मार्बल में जो ताजमहल का निर्माण किया है, ये इस भी इस बात का परिचायक था या इस बात को दर्शाता है कि शाहजहां की स्थिति खराब थी पैसे के मामले में। क्यों? क्योंकि सफेद लाल पत्थर की बजाय उसने सफेद में इसलिए बनवाया कि उस काल में, शाहजहां के काल में सफेद पत्थर ज्यादा सस्ता था बशर्ते कि लाल पत्थर। अब सोचिए, शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण सफेद में इसलिए करवाया था, मार्बल में, सफेद पत्थर में, क्योंकि वो सफेद पत्थर सस्ता था। तो ये क्या दर्शाता है? ये दर्शाता है कि शाहजहां के काल में भी आर्थिक स्थिति धीरे धीरे कम होने लगी थी। क्यों? अकबर और जहांगीर ने स्थापत्य का निर्माण भी बहुत किया था, कला वगैरह में पैसा खर्च किया था। तो जो मुगल शासकों के द्वारा जो व्यय किए गए थे, खर्च किए गए थे, ये भी एक कारण माना जाता है आर्थिक कारण के रूप में या आर्थिक दिवालियापन की स्थिति पे जो पैदा हो गई थी, ये माना जाता है। अगला जो माना जाता है औरंगजेब के दक्षिण के युद्ध, यानी कि औरंगजेब के द्वारा जो दक्षिण भारत पर साम्राज्य विस्तार के क्रम में जो युद्ध किए गए थे, कहते हैं कि औरंगजेब ने अपने जीवन के लगभग 27 वर्ष दक्षिण भारत में व्यतीत किए थे, सूबेदार के रूप में और शासक के रूप में। तो दक्षिण में जो युद्ध हुए, इन युद्ध में बहुत ज्यादा खर्च हुआ और कहते हैं कि इन युद्धों में इतना ज्यादा खर्च हुआ कि औरंगजेब के काल में ही एक प्रकार का आर्थिक दिवालियापन पैदा हो गया।
आर्थिक दिवालियापन पैदा हो गया था। ठीक है, और इस आर्थिक दिवालियापन ने क्या किया? मुगल साम्राज्य के पतन के लिए आधार तैयार किया। क्यों? क्योंकि बच्चों ध्यान रखिएगा, बिना अर्थव्यवस्था के या बिना धन के कोई भी ना तो प्रशासन चल सकता है, ना ही कोई साम्राज्य चल सकता है। तो जो औरंगज़ेब के जो दक्षिण के युद्ध थे, उन युद्धों में बहुत ज़्यादा व्यय हुआ और इन व्यय ने भी क्या किया? आर्थिक दिवालियापन की स्थिति को पैदा किया और इस आर्थिक दिवालियापन की स्थिति को एक आर्थिक कारक के रूप में स्वीकार किया जाता है मुगल साम्राज्य के पतन के लिए। अगला है इजारेदारी व्यवस्था। अब देखिए, ये इजारेदारी व्यवस्था क्या है? देखिए, इससे पहले क्या होता था कि अकबर ने और औरंगज़ेब के काल तक ये मनसबदारी व्यवस्था चलती रही और मनसबदारों के द्वारा भू राजस्व को एकत्रित किया जाता था और राज्य को भेजा जाता था, केंद्र को भेजा जाता था, शासकों के पास चला जाता था। लेकिन उत्तर मुगल शासकों ने इजारेदारी व्यवस्था का मतलब है ठेका ठेका पे देना। यानी कि उन्होंने भू राजस्व को वसूल करने का अधिकार क्या दे दिया? ठेके पे। यानी कि जो ज़्यादा नीलामी बोलेगा उसको भू राजस्व का अधिकार दे दिया जाएगा। अब देखिए इससे इससे हुआ क्या? इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि जो उत्तर मुगल शासक है, उनके पास अधिकारियों की कमी थी और इस कमी के कारण उन्होंने क्या किया? भू राजस्व को वसूल नहीं कर सकते थे तो इजारेदारी व्यवस्था के तहत उन्होंने भू राजस्व को ठेके पे देना आरंभ किया। यानी कि एक क्षेत्र का उन्होंने जिसने ज़्यादा नीलाम की बोली लगा दी, उसको उन्होंने अधिकार दे दी कि आप भू राजस्व को वसूल कीजिए, हमको इतना पैसा चाहिए। यानी कि एक क्षेत्र में कहा गया कि यहाँ से सौ रुपए की नीलामी तय हुई कि सौ रुपए यहाँ से भू राजस्व मिल जाएगा। नीलामी किसने बोली लगा दी कि मैं सौ रुपए दूँगा इस क्षेत्र से। तो नुकसान क्या होता था कि जिस क्षेत्र में हो सकता है कि डेढ़ सौ रुपए की वसूली हो सकती थी या दो सौ रुपए की वसूली भी हो सकती थी, प्लस ये जो इजारेदार या ठेकेदार होते थे उन्हें मनमानी करते थे, कभी-कभी भू राजस्व देते नहीं थे। तो आखिर इजारेदारी व्यवस्था से ये जो उत्तर मुगल शासक है उनको आर्थिक रूप से नुकसान होने लगा, आर्थिक रूप से नुकसान होने लगा। प्लस इन ठेकेदारों के द्वारा भू राजस्व वसूलने के क्रम में जो हरासमेंट या शोषण किया जाता था, उससे जो विद्रोह होते थे उसका भी नुकसान किसको होता था? मुगल या उत्तर मुगल शासकों को होता था। यानी कि इस इजारेदारी व्यवस्था ने भी क्या किया? आर्थिक रूप से नुकसान किया उत्तर मुगल शासकों का, और ये भी एक कारण माना जाता है आर्थिक कारण के रूप में। क्लियर? तो ये आप देखिएगा इजारेदारी व्यवस्था भी एक क्या मानी जाती है? एक प्रमुख कारण मानी जाती है मुग़ल साम्राज्य के पतन के लिए। ठीक है, तो चलो बच्चों आज हम लोग इस सेशन को यहीं समाप्त करते हैं। पार्ट थर्ड में हम आगे के अन्य कारणों की चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Have a good day.